हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल कुकुत पूनम में आपका स्वागत है और आज में बनाऊंगी गार्लिक चीज ब्रेड तो चलिए रेसिपी देखते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सस्क्राइब करें बगल में बेल आइकन है यूसे भी क्लिक करें त मिष्ट मैंने हाफ टीश्पून से थोड़ा सा जाधा ही लिया है इसमें आइट करेंगे मिल्क मिल्क थोड़ा सा वर्म होना चाहिए यानि गरम होना चाहिए इसमें मैंने हाफ कप दूद डाला है इसे रख देंगे दस मिनट के लिए बाउल में डालेंगे परपस फ्लार यानि मैदा एक कप और हाफ कप और इसे चाहन लेंगे मैंने यहाँ पे 250 गरम मैदा लिया है इसमें एड करेंगे वन टीस्पून सॉल्ट दस मिनट हो चुका है इसमें डाल देंगे एक्टिबिस्ट इसमें आइड करेंगे मिल्क आप चाहें तदूद की जगा पानी का भी यूज़ कर सकते हैं और इसका एक डो रेडी करेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूद डालें डो रेडी हो गया है इसके उपर डालेंगे थोड़ा सा ओयल डो को गीले कपड़े से ढखके आधे घंटे के लिए रख देंगे 30 मिनट्स हो चुका है और यह अपने साइस से डबल हो चुका है थोड़ा सा मैदा डस्क देंगे इसमें आइट करेंगे वन टी स्पून बटर इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे कि दोड़ा है जो एको बिषो खरो फटो खाल सवक्साटस बाइब कि यहां मैंने केक टिन लिया है इसमें बटर लगा देंगे मैंने इसे बटर से ग्रीज कर लिया है अब इसमें डो को रख देंगे और इसे ढख के रख देंगे गरम जगा पे एक घंटा के लिए या तब तक जब तक कि अपने साइस से डबल ना हो जाए इसके उपर ओयल से ग्रीज कर देंगे मैंने इसे एक घंटे के लिए रख दिया था और यह फूल कर अपने साइज से डबल हो गया है इसके उपर बटर से ग्रीज कर देंगे आप चाहें तो बटर को मेल्ट भी कर सकते हैं मैंने इसके उपर वटर लगा दिया है अब इसे बेक करते हैं इसे कड़ाई में बेक करेंगे तो यहां पर मैंने नमक डाला है इसके उपर स्टेंड कड़ाई को दस मिनिट के लिए प्री हीट कर लेंगे प्री हीट करने के बाद डो को रख देंगे और इसे ढख देंगे और इसे कुखोने देंगे 15 मिनिट के लिए मीडियम फिलेम पर पाव को मैंने बाहर निकाल लिया है अब इसे छूड़ी की सहाइता से यहां पर मैंने बावल में बटर लिया है इसमें आड कर देंगे पाइन चॉप गार्लिक इसमें आड करेंगे कोरियंडर लीप इसे मिक्स कर देंगे पाव को कट कर देंगे इसे हाफ हाफ कट कर देंगे मैंने इसे कट कर लिया है अब इसके अंदर बटर और गार्लिक को भर देंगे इसमेंगे इसमें आड कर देंगे अंदर भी और्फ जunn来ने झाल फावाल कर देंगे लां कर देंगे कि इसे मैंने वापस से मोल्ड में डाल दिया है कि इसमें डाल देंगे चीज कि इसे वापस से 10 मिनिट के लिए बेक कर लेंगे आप चाहें तो इसे आवन में भी बेक कर सकते हैं इसके ऊपर एड़ करेंगे चीली फ्लेक्स कोरियंडर लिप अब इसे बेक करते हैं चीज डालने के बाद आप इसे हाई फ्लेम पर आठ से 10 मिनिट तक बेक करें मैंने इसे बेक कर लिया है और आपको गार्लिक चीज ब्रेट की रेशिपी पसंदा है तो प्लीज लाइक सेस्क्राइब और शेयर जरूर करें झालने करें